Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे dandruff के घरेलू उपचार के बारे में, यानी Home Remedies के बारे में। बहुत सारे लोग ज़्यादातर एंटी dandruff शैम्पू यूज़ करना नहीं चाहते क्योंकि इससे उनका बाल ड्राई हो जाता है, फ्रिजी हो जाता है। तो इसीलिए इस वीडियो में हम बताएंगे अगर किसी का थोड़ा बहुत dandruff है, माइल्ड dandruff है, तो घर में वो कैसे इसको इलाज कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक। एक्चुअली जो dandruff होता है ये एक फंगल इन्फेक्शन होता है। ये एक फंगस होता है जिसका नाम है मालासेजिया फरफर और एक फंगस होता है जिसका नाम है मालासेजिया ग्लोबोसा। तो ये फंगस की वजह से आपका सर में dandruff होता है। एक्चुअली ये जो फंगस आपका सर का जो ऑयल होता है, सेबम होता है, उसको खा के वहाँ पे ग्रो करता है, यानी वहाँ पे पनपता है, बढ़ता है। तो इसीलिए जो लोग ज़्यादा ऑयल लगाते हैं तो उनका ये dandruff ज़्यादा होता है। इसलिए हम पेशेंट को एडवाइस करते हैं जिन लोगों का ज़्यादा dandruff है वो लोग ऑयल अवॉइड करें। अगर लगाना है तो हेयर के लेंथ में साठ में लगा सकते हैं, हेयर के रूट में मत लगाइए। हमारा स्किन थोड़ा एसिडिक है जिसका पी एच फाइव पॉइंट five है, स्काल्प भी थोड़ा एसिडिक है, वहाँ पे ज़्यादा फंगस इतना ग्रोथ नहीं करता है। लेकिन कुछ कुछ लोगों का सर में मेल यानी डर्ट जमने की वजह से वहाँ पे फंगस ज़्यादा ग्रोथ करते हैं। नहीं तो किसी का अगर ज़्यादा ऑयली स्किन है वहाँ पे ज़्यादा फंगस ग्रोथ करते हैं। तो अगर हम उस स्काल्प को दोबारा एसिडिक मीडियम में ले आ सकते हैं तो फंगस वहाँ पे ज़्यादा ग्रोथ नहीं करेगा। तो ऐसा क्या चीज़ है एसिडिक जो हमारे आसपास या घर में अवेलेबल है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं? फर्स्ट होता है दही। हाँ, सही सुने हैं, दही वैसा वाला फ्रेश दही नहीं है जो ज़्यादा खट्टा नहीं है, वैसा दही में ज़्यादा काम नहीं करता है। जो बहुत ही ज़्यादा खट्टा वाला दही है वो ज़्यादा काम करता है आपका dandruff में, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया रहते हैं जो बहुत ही एसिडिक एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं। जब भी कभी आपका dandruff होता है स्काल्प में, इस दही को अच्छे से लीजिए, स्काल्प में मसाज करिए, सात आठ मिनट रखिए, उसके बाद उसको नॉर्मल शैम्पू से धो लीजिए। इसको स्काल्प में मत छोड़िए, सर में छोड़ के मत रखिए कि नहीं ये बहुत ज़्यादा टाइम तक आपका काम करेगा, वैसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दही में भी फैट रहता है। अगर ये फैट सर में छूट जाता है तो वो फैट को फिर फंगस खा के ग्रोथ कर सकता है, आपका डबल प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरा चीज़ क्या यूज कर सकते हैं आप? नींबू। यस, बिल्कुल, नींबू में साइट्रिक एसिड है। नींबू को अगर आप ओनियन यानी प्याज के रस में मिला के स्काल्प में लगाते हैं नहाने से पाँच सात मिनट पहले, तब ये भी आपका एंटी फंगल काम करता है और ये भी आपका dandruff को कम करता है। लेकिन याद रहे, अगर आपका सर में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन है, इरिटेशन है, खुजली है, तो इसको मत लगाइए, ये ज़्यादा बढ़ सकता है, आपको जलन हो सकता है।
अगर आपका ये सब नहीं है इरिटेशन खुजली वाला चीज़, तो आप इसको लगा सकते हैं। पहले पहले दो चार मिनट रखिए, फिर धीरे धीरे उसको टाइम बढ़ा सकते हैं। मैक्सिमम दस पंद्रह मिनट आप स्काल्प में भी इसको रख सकते हैं। इससे भी आपका dandruff कुछ हद तक क्लियर हो जाएगा। अगर माइल्ड dandruff है तो ये ठीक हो जाएगा, आपको स्पेशल एंटीफंगल शैम्पू की जरूरत नहीं होगा। थर्ड क्या यूज कर सकते हैं आप? Apple cider vinegar. Yes, market में बहुत सारा एप्पल सिडर विनेगर अवेलेबल है, आप इसको ले सकते हैं। पानी में थोड़ा लेके मिला के आप स्काल्प में लगा सकते हैं। एप्पल सिडर विनेगर के साथ भी आप थोड़ा नींबू मिला के भी स्काल्प में लगा सकते हैं। इसको भी पाँच दस मिनट रख के आप नॉर्मल शैम्पू से धो लीजिए, आपका स्काल्प क्लियर रहेगा और ये dandruff कम हो जाएगा। तो ये था कुछ घरेलू नुस्खे Home Remedies dandruff के लिए। उम्मीद है इससे आपको आज कुछ नया सीखने को मिला है और आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर आपको ऐसा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसको दूसरे के साथ शेयर करिए। नमस्ते, जय हिंद।